आज गोव पास्ट में के सुभ अवसर पर गोव माता के लिए एक सुन्दर सी भेट मेरी तरब से स्विकार करें और जहां भी कोई गलती हो तो इस छोटे से बालग को ख्षमा कर दियाना तो मेरी तरब से ये एक छोटी सी भेट गोव माता के उपलक्स में अरे क्रस्न कनईया कहां छुप गया कल युग में कब आएगा तेरी गायों की दसा देखे तुझी को भी रोना आएगा तेरी गायों की दसा देखे तुझी को भी रोना आएगा तुझी को भी रोना आएगा तुझी को भी रोना आएगा तेरे गायों की दसा देखे तुझे को भी रोना आएगा नमबर एक में बताया है अर वैसे तो भारत वासी इस गाय को माता कहते हैं वैसे तो इस गायों को वैसे तो भारत वासी इस गाय को माता कहते हैं आज उसी का मान से नोच कर बड़े चाव से खाते हैं रोटी देना बात दूर की चारा तक ना खिलाते हैं और भूप की प्यासी द्वार पे आए तो डंडा मार भगाते हैं अरे जल्दी आजा मुरली वाले गवन्स कतम हो जाएगा तेरे गायों की दसा देखे तुझे को भी रोना आएगा तुझे को भी रोना आएगा नमबर दो में बताया है पोली थीन से गाय मरती कुते बिस्कुट खाते हैं अर बू चड़ खाने ठूस ठूस कर तरकों में ले जाते हैं बचडों की तेरी दसा देखे आँखों में आशु आते हैं अरे लोट करना आएगी फिर तू लोट करना आएगी फिर तू कितने वन से बचाएगी गायों की तेरी दसा देखे तुझे को भी रोना आएगा और गलियों में फिर भू की मरती चारे का कोई काम नहीं कागज खाये जूटे छिलके जीने में इन की शान नहीं इनको कहते पसु अवारा चरने का इस्थान नहीं हम दर्द कोई सोच रही है तेरी गईया अपना तो भगवान नहीं हम दर्द कोई इनसान नहीं हो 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 तेरी गायों की दसा देख तुझे को भी रोना आएगा सास्त्र कहता गो मुत्र सब रोगों की दवाई है घर की सुधी गाय का गोबर गी अम्रत का भाई है सुबह गव के दर्षन करना दिन की सुरुआत बताई है अरे गव की सेवा सबसे उत्तम संतों ने बतलाई है असोक पंची लिक संदेशा असोक पंची लिक संदेशा तारा चंद भी गाएगा अरे तेरी गायों की दसा देखे तुझे को भी रोना आएगा तेरी गायों की दसा देखे तुझे को भी रोना आएगा बोल गवम अता कीजे हो